Hello foodies, welcome to my channel. तो आज हम बनाने जा रहे हैं केरल की बहुत ही फेमस समर ड्रिंक जिसे kulukki sharbath कहा जाता है। ये kulukki sharbath केरल के बहुत ही फेमस स्ट्रीट food में से एक है। ये जो होता है ना बहुत ही कूलिंग प्रॉपर्टी का होता है। इसे पीने से बहुत ही शरीर में जो है ठंडक सी आती है और समर में बहुत ही एक हेल्दी ड्रिंक है। तो आइए kulukki sharbath बनाना स्टार्ट करते हैं। Kulukki sharbath बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक टेबलस्पून Cheea Seeds, जिसे sabja seeds भी कहा जाता है, जो फालूदा में यूज़ किया जाता है, वो चिया सीड मैंने यहाँ पे एक टेबलस्पून लिया है। इसे एक बाउल में मैं एक कप पानी डाल के जो है सोक करके 10 मिनट के लिए रख दूँगी। अब यहाँ पे मैंने ब्लेंडर का जार लिया है। इस जार में मैं जो है एक हरी मिर्ची डालूँगी। जी हाँ, हरी मिर्ची। जब पहली बार मैंने ट्राई किया था तो मुझे भी थोड़ा अजीब लगा था, बट बिलीव मी बहुत ही यम्मी टेस्ट आता है। तो हरी मिर्ची को ऐसे आप हल्का सा कट करिए और उसे डालिए। अब मैं इसमें डालूँगी कुछ पुदीने के पत्ते, लगभग छः से आठ पुदीने के पत्ते मैंने इसमें डाले हैं। अब मैं इसमें डालूँगी आधा नींबू। ये बड़ी साइज़ का नींबू है, अगर आपके पास छोटे साइज़ का नींबू है तो आप एक पूरा नींबू भी इसमें डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे दो अलग टाइप के kulukki के शरबत बनाने जा रही हूँ। तो अब नींबू निचोड़ने के बाद मैं इसमें डालूंगी Cheea Seeds, यानी कि सब्जा के जो बीज हमने पानी में सोक करके रखे थे वो। मैं यहाँ पे चार चम्मच सब्जा के सीड्स का ये घोल जो है डालूंगी इसमें। ये Cheea Seeds जो होते हैं ना, वेट लॉस के लिए भी बहुत अच्छा होता है। अगर आप वेट लॉस के लिए ये शरबत बना रहे हैं तो भी बहुत ही यूज़फुल है। बट उस केस में हम यहाँ पे जो है ना एक टेबलस्पून Sugar Powder डाल रहे हैं, जो कि वेट लॉस के कंडीशन में आपको स्किप करनी है। और आधा क्वार्टर स्पून मैंने यहाँ पे डाला Black Salt और आधा क्वार्टर स्पून मैंने इसमें डाला भुना हुआ जीरा का पाउडर। अब इस पूरे मिक्सचर को ना अच्छे से हम शेक कर लेंगे। इसे शेक करने के बाद जो है मैं इसे एक ग्लास में डाल दूंगी, देखिए इस तरीके से। तो क्योंकि मैंने आपको बताया कि हम दो प्रकार के kulukki sharbath बना रहे हैं, तो अब दूसरे kulukki sharbath के लिए सेम बेस अगेन तैयार करेंगे। तो सेम ग्रीन चिली, चार चम्मच Cheea Seeds, एक टेबलस्पून Sugar Powder, आधा नींबू, काला नमक और जीरा, सब चीज़ें सेम डाल के अगेन जो है हम इसे शेक करके एक ग्लास में डाल लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से आइस क्यूब्स। भाई समर की सीज़न है, आइस क्यूब तो बनता ही है इसमें।
तो अब एक ग्लास में हम डालेंगे नॉर्मल वाटर। तो ये बना kulukki नंबर वन। और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए, बहुत ही tasty और डिलीशियस बनता है। और दूसरे ग्लास में हम डालेंगे स्प्राइट, और ये तो उससे भी ज़्यादा अच्छा बनता है, पानी वाले से भी बहुत tasty बनता है। तो अब इस ग्लास में मैंने डाल दिया Sprite. And believe me friends, आप एक बार ये रेसिपी ट्राई कीजिएगा, आपको दिल खुश हो जाएगा, आपका बहुत ही डिलीशियस और यम्मी बनता है ये kulukki sharbath. अब इसे जो है मैंने इस तरीके से लेमन स्लाइस से डेकोरेट कर दिया। तो तैयार है हमारा kulukki sharbath. ट्राई कीजिए मेरी ये रेसिपी और बताइएगा कि आपको कैसी लगी। Thank you for watching.